Very warm welcome to all of you my dear future officers. आज हम लोग संविधान की प्रस्तावना preamble of the constitution का part 2 डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट 1 को डिस्कस कर लिया है, कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड को preamble के हम लोगों ने डिस्कस किया जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट थे। अ, उसी के नेक्स्ट पार्ट को आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बट बिफोर टू बिगिन, अगर आपको ऐसा लगता है कि चैनल आपके लिए डेडिकेटली वर्क करती है तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर किया कीजिए। साथ में पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल studyspring से डाउनलोड कर सकते हैं, ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आज के चैप्टर के ऊपर हम लोग आएंगे तो सबसे पहले हम लोगों को गणतंत्र के बारे में जानने की जरूरत होगी और ये पांचवा वर्ड है जो preamble ऑफ इंडिया में मेंशन किया गया हुआ है। गणतंत्र का मतलब क्या होता है, तो अगर आप देखिएगा गणतंत्र का मतलब ये होता है कि एक ऐसा शासन जिसमें जनता के द्वारा जो है वो व्यक्तियों को चुना जाता है और वो जो है वो क्या करते हैं कि एक सरकार का निर्माण करके और शासन चलाते हैं। उसी तरीके से लोकतंत्र व्यवस्था को जो है वो दो वर्गों में बांटा गया हुआ है, पहला राजशाही और दूसरा गणतंत्र आता है। और हमारे preamble में गणतंत्र की स्थापना की बात कही गई हुई है। तो राजशाही व्यवस्था ये होता है कि यहाँ पर जो प्रमुख होता है वो आमतौर पर राजा या रानी होता है, जैसे कि आप ब्रिटेन में देख सकते हैं। वहीं गणतंत्र की बात के ऊपर अगर आप आइएगा तो यहाँ पर जो शासक होते हैं वो प्रत्यक्ष रूप से या प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, मींस डायरेक्ट इलेक्शन होता है या इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। तो डायरेक्ट में आप अपने एमपी को चुनते हैं, मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट को चुनते हैं, और आप एमएलए के चुनते हैं, minister of, minister of legislative assembly को चुनते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली को चुनते हैं। और इनके द्वारा जो है वो मुख्यमंत्री और या फिर यहाँ पर जो है वो राष्ट्रपति एमपी, एमपी के द्वारा चुना जाता है। तो ये आपका अप्रत्यक्ष चुनाव होता है। तो प्रत्यक्ष चुनाव का मतलब है कि जो जनता के द्वारा डायरेक्ट चुने जाते हैं वो प्रत्यक्ष चुनाव होते हैं, और अप्रत्यक्ष चुनाव का मतलब होता है जो जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि के द्वारा चुने जाते हैं वो अप्रत्यक्ष चुनाव होते हैं। जैसे कि प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है वो आपका अप्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा होता है। यहाँ पर बात क्लियर हो गई। अब भारतीय constitution, इंडियन constitution के ऊपर अगर आप आइएगा तो यहाँ पर गणतंत्र है और यहाँ पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से निश्चित समय के लिए चुनाव होकर के जो है वो क्या होता है तो शासक को चुना जाता है और वो शासन करते हैं। इसलिए भारतीय संविधान की प्रस्तावना में गणतंत्र शब्द को यूज किया गया हुआ है, अर्थात राष्ट्रपति चुनाव के जरिए सत्ता में आते हैं और उसका चुनाव पांच वर्ष के लिए अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। यह अप्रत्यक्ष चुनाव हो गया। और अगर आप एमपी के ऊपर आइएगा, मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट के ऊपर, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के ऊपर, तो ये आपका प्रत्यक्ष चुनाव हो जाता है। तो लोक गणतंत्र के अर्थ में जो है वो दो बातें शामिल होता है। पहला ये होता है कि राजनीतिक संप्रभु किसी एक व्यक्ति या राजा के अंडर में नहीं होता है, मतलब कि यहाँ पर चीजें चेंज होती है, वो जो है पैतृक नहीं हो सकता है। यहाँ पे इलेक्शन के बाद हर एक व्यक्ति को इक्वल राइट दिया जाता है, इसमें आकर के आप इलेक्शन में रहिए और आपके द्वारा शासन करवाया जाएगा डायरेक्ट इलेक्शन या इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू। क्लियर है? इसलिए हर सार्वजनिक कार्यालय बगैर किसी भेदभाव के प्रत्येक व्यक्ति और प्रत्येक नागरिक के लिए खुला होता है, क्योंकि हमारे यहाँ गणतंत्र की स्थापना की गई हुई है। न्याय के ऊपर अगर हम लोग आएंगे तो पहले भी preamble में आपको एक चीज बताया गया हुआ था कि हमारे preamble में एक चीज रखा गया हुआ है, एक वर्ड रखा गया हुआ है जो न्याय है, और वो न्याय तीन तरीके का होगा, पहला सामाजिक, दूसरा आर्थिक और तीसरा राजनीतिक होगा। और तीनों जो न्याय होगा ये व्यक्ति को उसके जिंदगी को जीने में एक अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि अगर सामाजिक न्याय के ऊपर आइएगा तो किसी भी व्यक्ति के ऊपर जाति, धर्म, लिंग के साथ भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए, या फिर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, महिलाओं के लिए जो है वो जो है वो उसके उत्थान के लिए स्पेशल पावर बना पावर दिया गया हुआ है पार्लियामेंट को कि लॉ बना सकती है। ये सामाजिक न्याय की बात आती है। दूसरा आर्थिक न्याय ये बोलता है कि जितने भी हमारे यहाँ संसाधन है, ठीक है, उसमें कहीं ना कहीं से हर एक संसाधन के ऊपर हर एक व्यक्ति का अधिकार होना चाहिए, वो प्राकृतिक रूप से अगर अवेलेबल है तो। यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है, और उनको इक्वल वर्क के लिए इक्वल पेमेंट दिया जाना चाहिए, यह भी आर्थिक न्याय के तौर पे आता है। राजनीतिक न्याय के तौर पे अगर आप आइएगा तो हर एक व्यक्ति को समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त हो, इसके लिए व्यक्ति को जो है वो राजनीतिक दफ्तरों में प्रवेश की बात कही गई हुई है हर एक व्यक्ति को। इसमें ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा कि ये बैकवर्ड फैमिली से बिलोंग करता है या फॉरवर्ड फैमिली से बिलोंग करता है, और हर एक व्यक्ति को चाहे अगर वो 18 वर्ष का, का उम्र पूरा कर चुका है तो उसको मताधिकार जो दिया जाता है ये उसका राजनीतिक अधिकार बन करके आता है, ठीक है। तो ये बातें क्लियर है यहाँ पर, ये न्याय को डिनोट करता है हमारा preamble. बाकी इन सारे चीजों को वाइड रूप दिया गया है फंडामेंटल राइट में, बट स्ट्रक्चर जहां से बन करके तैयार हुआ है वो हमारा preamble ही है। इसके बाद आते हैं हम लोग अगर स्वतंत्रता के ऊपर, तो व्यक्ति को स्वतंत्रता जरूर दिया गया हुआ, स्वतंत्रता की बात कही गई हुई है preamble में, लेकिन टर्म एंड कंडीशन फिर जोड़ने पर अगर आप आइएगा तो यह आपके फंडामेंटल राइट एफआर में निकल करके आएगा कि व्यक्ति को उतना स्वतंत्रता नहीं दिया जा सकता है कि वो कुछ भी कर ले। उसके स्वतंत्रता के ऊपर कहीं ना कहीं से कोई ना कोई जो है वो टर्म एंड कंडीशन लगाया जाना चाहिए, और इसका मतलब ये भी नहीं होगा कि उसके स्वतंत्रता को छीन लिया जाएगा। अगर उसको स्वतंत्रता दिया गया हुआ है उसके मौलिक अधिकार में आर्टिकल 19 से, तो उसको अगर उसके फंडामेंटल राइट का वायोलेशन होता है तो वो डायरेक्ट अपने कानून के दरवाजे को खटखटा सकता है, वो आर्टिकल 32 के थ्रू डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है, वो हाई कोर्ट में जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर बातें क्लियर है। बट इसमें टर्म एंड कंडीशन लगाया गया कि अगर आपको बोलने की स्वतंत्रता है तो आप इंडिया के इंटीग्रिटी और सोवरेनिटी के ऊपर इस तरीके का अटैक नहीं करिएगा, जैसे कि शर्जील इमाम और कन्हैया कुमार जैसे लोग करते हैं कि भारत तेरे टुकड़े टुकड़े होंगे और चिकन नेक बनाने की बात जो किया जाता है। ये अगर आपको फंडामेंटल राइट दिया गया हुआ इसका मतलब ये नहीं है कि आप, आपके जो है वो, आप जो है वो इंडिया के इंटीग्रिटी एंड सोवरेनिटी के ऊपर अटैक कर दीजिएगा, ऐसा भी नहीं है। तो इसके लिए आपके फंडामेंटल राइट को किस टर्म एंड कंडीशन में रोका जाएगा, ये भी जो है वो फंडामेंटल राइट में आर्टिकल 19 में मेंशन किया गया हुआ है और इसके टर्म एंड कंडीशन जो है वो जुड़े गए हुए हैं। अगर इस तरीके का सिचुएशन आता है कि हमें 352 लगाना पड़े, 356 लगाना पड़े, जो इमरजेंसी का प्रोसीजर है, तो इस कंडीशन में आपके फंडामेंटल राइट को लॉक कर सकते हैं, रोक सकते हैं, सिवाय आपके जीवन के अधिकार को छोड़ करके। क्लियर है बात? समता के ऊपर अगर हम लोग आएंगे तो समता इक्वालिटी भी बहुत ज्यादा जरूरी है कॉन्स्टिट्यूशन में, और समता को भी अगर आप देखिएगा तो ये कहीं ना कहीं से फंडामेंटल राइट में वाइडली डिस्कस किया गया हुआ है इसके ऊपर, क्योंकि समता अगर नहीं होता डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हो जाता। अगर समता नहीं होता तो एक ऐसे समाज का निर्माण होता जो आज भी ऊंच नीच की भेदभावना को लेकर के चलता रहता। तो इस कारण से जो है फंडामेंटल राइट में जो है वो समता के अधिकार को क्लियर किया गया हुआ है। इसमें विधि के समक्ष समानता आर्टिकल 14 में मेंशन किया गया है। जाति, धर्म या स्थान के आधार पर मूलवंश से निषेध अगर नहीं हो, ये आपका 15 में मेंशन किया गया हुआ है। लोक नियोजन के अवसर में समानता, ये आपका सरकारी जो नौकरी होगा उसमें आपको समानता मिलेगा, ये आर्टिकल 16 में मेंशन किया गया हुआ है। अस्पृश्यता नहीं हो आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन, इसलिए आर्टिकल 17 में मेंशन किया गया हुआ है कि अस्पृश्यता का अंत हो जाए। फिर उपाधियों का अंत, आप जो है वो एक ऐसे उपाधि को आपके अपने नाम के पहले यूज करते हैं जो कि आपके को जैसे एक अलग जो है वो आपका वैल्यू करता है समाज में, इस तरीके के उपाधियों के अंत करने के लिए आर्टिकल 18 में मेंशन किया गया हुआ बात कि आपको जो है वो ऊंचा पदवी कहीं नहीं दिया जाए, भारत रत्न देना, ठीक है, और अशोक चक्र प्राप्त करना, ये सब अलग बातें हैं, ये सब इसको फंडामेंटल, ये इसको जो है उपाधियों में शामिल नहीं किया जाता है, इसको आपके नाम के पहले नहीं लगाया जाता, ये उपाधि नहीं है, इस कारण से इसको जो है वो इससे अलग रखा गया हुआ है। अब बात आता है एक और बात कि यहाँ पर संविधान में दो ऐसे उपबंध है जो राजनीतिक क्षमता को सुनिश्चित कर, करता है। पहला ये हो जाता है आपका कि धर्म, जाति, लिंग अथवा वर्ग के आधार पर किसी व्यक्ति को मतदान सूची में शामिल होने से अयोग्य नहीं करार किया जा सकता है। ये भी इक्वालिटी का ही एक मैटर है। आर्टिकल 325 ये बोलता है। आर्टिकल थ्री, आर्टिकल 61 तो ये बोलता है आपको कि आपके पास जो है वो इक्कीस वर्ष से कम करके 18 वर्ष उम्र कर दिया गया इलेक्शन करने का। लेकिन एक और बात मेंशन होता है कि आपको मतदाता सूची के नाम से आपका नाम अलग नहीं किया जा सकता है अगर आप 18 साल की उम्र है आपकी तो, और इसमें जाति, धर्म या लिंग किसी भी तरीके का कोई जो है वो बाधा बनकर के नहीं आएगा, आर्टिकल 325 बोलता है। इसके साथ ही लोकसभा और राज्यसभा में वयस्क मतदान का जो प्रावधान है ये आर्टिकल 326 में बोलता है, ये भी आपको राइट टू इक्वालिटी ही देता है। इसके बाद अगर हम लोग आएंगे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, आपका आता है बंधुत्व। एक बहुत बड़ा टॉपिक है बंधुत्व का, और इसको भी फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 के द्वारा जोड़ा गया हुआ था। और इसके ऊपर जो आपका आया था मेन चीज वो मौलिक कर्तव्य में लेकर के आएगा, क्योंकि मौलिक कर्तव्य हमारे जो है वो पहले जो स्टार्टिंग में जिस कॉन्स्टिट्यूशन को लाया गया हुआ था उसका भाग नहीं था, ठीक है, इसको बाद में जोड़ा गया और इक्यावन के क में इसको जोड़ा गया हुआ था मौलिक कर्तव्य को। और इसमें यह बात बोला गया हुआ था कि बंधुत्वता को बढ़ाने के लिए मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य इन्फोर्सेबल नहीं है, इन्फोर्सेबल नहीं है कोर्ट में, मतलब कि मौलिक कर्तव्य का कहीं भी अगर आप मिसयूज करते हैं तो इसके लिए आप जो है वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जो है वो नहीं जा सकते हैं मौलिक कर्तव्य का अगर आपका वायोलेशन कहीं पे हो जाता है तो। बट टर्म एंड कंडीशन ये होता है कि राज्य को ये पावर दिया गया हुआ कि मौलिक कर्तव्य जो है इसके ऊपर जितना हो सके, how it is possible they can make a rule for it, ठीक है। तो अगर आप इसके लिए रूल बना सकते हैं तो इसमें आपके पास एक अधिकार होता है कि आप बंधुत्व को, आपका एक जो है वो कर्तव्य होता है कि आप बंधुत्व को बढ़ाने के लिए जितना हो सके अपने तरफ से कोशिश करें, और इसी कारण से बंधुत्व को मौलिक कर्तव्य 51 ए में आपको वाइडली डिस्कस किया करवाया गया हुआ है, जो हम लोग बाद में देखेंगे। एक चीज निकल करके आई है, बंधुत्व की बात करता है, जिसमें देश के इंटीग्रिटी एंड सोवरेनिटी को बढ़ाने के लिए हम जितनी आपसी सौहार्द और भाईचारा को बढ़ा सके, प्रोत्साहित कर सके, उतना करना चाहिए हमें, ये हमें बताता है बंधुत्व। और इसे फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 में जोड़ा गया हुआ था इमरजेंसी के समय में, ये चीज क्लियर कर लीजिएगा आप, इमरजेंसी के समय में इसको जोड़ा गया हुआ था। अब अगर हम लोग आते हैं कि देश की एकता और अखंडता जो है वो राष्ट्रीय एकता को मनोवैज्ञानिक और सीमाई आयाम शामिल करता है, क्योंकि अगर आप देखिएगा कि एक देश में राष्ट्रीय एकता, अखंडता, बंधुत्व की बात अगर नहीं करेंगे आप, तो एक समय ऐसा आएगा जब आपको समझ में आएगा कि एक ऐसा राज्य है जो पंजाब है, एक ऐसा राज्य है जो बिहार है, ये क्या करेगा कि बंधुत्व की बात है नहीं इसमें, कुछ समय के बाद बिहार पंजाब को जो है वो डिफेम करना स्टार्ट करेगा, पंजाब बिहार को डिफेम करना स्टार्ट करेगा, बिहार पंजाब को करेगा।
तो हमारे अंदर एक आपसी भाईचारा हो, इसके लिए बंधुत्व का होना जरूरत है। अखंडता शब्द को इसीलिए जोड़ा गया हुआ है और यही चीज आपका मेंशन होता है आर्टिकल वन में कि भारत राज्यों का एक संघ है और इस संघ से किसी भी राज्य को अलग होने का अधिकार नहीं है। ये हमारा आर्टिकल वन बोलता है और यही चीज मेंशन किया गया हुआ है भाग वन में। क्लियर है यहाँ की बात? और इसमें जो है इसका उद्देश्य राष्ट्रीय अखंडता के लिए बाधक सांप्रदायिकता, क्षेत्रवाद, जातिवाद और भाषावाद इत्यादि जैसे बाधाओं की सीमा को दूर करना है और एक राष्ट्र को बनाने में अहम भूमिका निभाना था। बंधुत्व शब्द को जोड़ने का मेन मकसद यही था preamble में, और इसी को जोड़ करके हम लोग लास्ट फंडामेंटल राइट में वाइडली डिस्कस किए हुए हैं। तो कहीं ना कहीं से आपको पता चल रहा होगा कि दैट इज द स्ट्रक्चर जहां पर हमारा पूरा constitution जो है वो बिल्ड होकर के सामने आया हुआ है। ये था पूरा आज का, और आज के सेशन में हम लोगों ने ये part 2 को देखा और नेक्स्ट सेशन पार्ट थर्ड होगा जो लास्ट होगा इसका। बट आपको लगा कि ये सारे चीज इंपॉर्टेंट है तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर किया कीजिएगा, जैसे आप लोग करते हैं। ये सेशन 2 था, नेक्स्ट सेशन हम लोग का थर्ड होगा। बट चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए आप लोग एज इट इज, जितना मैं आप कर सकते हैं उतना, क्योंकि ये हमारे motivation का एक कारण है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye and take.